ओम सिरी गनेश शाय नमा दोश्तो एश्क्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोश्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 फरवरी गुरुवार के रासी फल्क के बारे में की यह दिन तो लाराशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपोन जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंच सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके उच्छ इस्तर के अधिकारी से संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती हैं अच्छा धनलाब प्राप्त होनी की भी आज संभवना बन सकती है यदि आप कोई कार्रे करते हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साति सात आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ती होगी और उन अवसरों को अपने पक्छ में मोडने के लिए आपके पास पूरी उर्जा और सेंसकती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और सुचार रूप से आज आपके सभी कार रहे आसानी से बनते चले जाएंगे जिस से आपकी आर्थिक इस्तितियां भैतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्षा आपको शयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविच्से के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए काफी सुब फल दायक रहेंगी सत्ता से जोड़े लोगों के साथ अच्छे संबंद बन सकते हैं धार्मिक और अध्यात्मिक कारों में रूची बढ़ेगी कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं दिया हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है सोच समझ कर काम करें अनुवबी लोगों की सला आज जरूर लें आपके लिए फाइदेबंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव रह सकता है दोस्तो आज गाड़ी और घर की प्राप्ती के लिए किया गया प्रियास में बादाएं उत्पन हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्तितिया आज आपको देखने को मिल सकती हैं परंतु परियास करने से अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना आज पाई जाती हैं दोस्तो साती सात आपको अपने परिवारिक शुकों में आज कुछ कमी देखने को तो मिलेगी ही साती सात इन सभी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रू अंदूरूनी समस्या भी हो सकता है किसी तरह का कोई विवाद चल रहा है तो सावधान रहने की आज आवा सकता है दोस्तो साती सात चिंता या तनाव से आप बचे इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिनसे निवट पाना आपके लिए मुश्किल हो सकता है अपनी हर गलती से कुछ सीखें और अगली बार उसे धोराने से बचें समय प्रवंदक की जगा प्रात्मिक्ता प्रवंदक बने कोई अपॉइंटमेंट या अन्य कैई महतपून चीजे के भूलनी की भी आज संभवना बन सकती है दोस्तो बेवजा के डर को मन से निकालें और परिश्रम से कारने में जूटें नकारात्मक विचारों से बचें अन्यता परिवार में कलह होने की संभवना रहेगी अधिक परिश्रम से शाररिक और मानसिक रूप से ठकान का अनुबब आज आप करेंगे इसका असर रिस्तो पर पड़ सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ कैसी रहनी वाली है दोस्तो आज के दिन आप लोग अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपोज कर सकते हैं इसके लिए इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल है परंतु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंद आज मदूर होने की संभवना पाई जाती है सातिसास दोस्तो प्यार महबत के मामले में दवाब बनाने की कोशिस ना करें यदि इस समय आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद है तो उसे सुलजाने की कोशिस करें यदि नई रिलेशनसिप है तो उसमें कोई भी जल्दबाजी में फैसला ना करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गति विद्यों में परिसानिया आ सकती है लेकिन कटिन परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और धनलाब की काफी अच्छी इस्तिती रहेगी करे छेत्र में काम के अधिक्ता रहने से शारारिक और मांसिक रूप से ठकान का अनुभव आज आपकर सकते हैं कोट का चैरी से संबंदित आपको कोई अच्छी खुसकबरी आज प्राप्त हो सकती है विद्यार्तियों के लिए समय अच्छा है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी समय आज का काफी मिला जुला रहेगा जिहां दोस्तो आज का समय आपकी आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाने में काफी महतपूर सावित होगा और आप परिवारिक संपत्ती प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने खानपान पर विशेश रूप से ध्यान देने की जवर्त बनी हुई रहेगी आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने स्वास्त में लापरवाई नहीं करनी आज आपको अपनी सिहत के मामलों में मिले जुले परिणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे दोस्तो मद्ध्यान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है वहां चलाते समय शावधानी बरते दोस्तो अपने भोजन सामगरी पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श्वैम को चुस्त दुरुस्त बनाए रख पाने में सफल हो इसलिए दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हो पाई क्या है दोस्तो आज आप जब भी इस्नान करें बस इसनान करने से पहले नहाने वाले पाने में आप चुटकी भर हल्दी डाल कर इसनान करें मंतर का मंनिमन आप जाप करते रहें जहां दोस्तो इसनान आदिसे निर्वत्र जबाप हो जाएं उसके बाद आप बहुती सच्चे मन से श्रद अभाव से भगवान विश्णु जी के सामने एक घी का दीपक जलाएं और वहीं बैटकर आप विश्णु से सस्त नाम का भी पाट अवश्य करें ज़्या दोस्तो इतना करने मात्र से ही भगवान विश्णु बहुत जल्द प्रसन होंगे आपके समस्त कष्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेसाने चल रही हैं सभी परेसाने उगांत करेंगे और आपके जीवन में खुसियें-खुसियें हूंगी ज़्या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें, आपको इसा करने से अवस्य ही लाब प्राप्त होगा, दोस्तो भगवान विश्णु जी का अशिरवाद आपको प्राप्त हो, सच्चे दिल से, कमेंट्स बोक्स में, जैसे रिहरी विश्णु अवस्य लिखें, और वीडियो को लाइ दन्यवाद